तो यार यह जो आप टीका देख रहें हम दोनों के मात्य पर यह बैसिकली इसलिए है क्योंकि हमने मुक्तिनाथ का दर्शन किया मुक्तिनाथ जी का और अभी पिछली वीडियो मैंने आपको पूरा मुक्तिनाथ जी का दर्शन कराया है सारी बाते बताई है तो आप अपने अगर नहीं देखिए तो देख लेना यह बेसिकली जो व्लॉग है नेपाल की 11th व्लॉग है और अगर आप मुस्तांग की बात हैं वहां तक जाएंगे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शुभम इसका विनाम है शुभम और अभी हम है मुक्तिनाथ में और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल SJVLOGS अभी फिलाल क्या करना यह जो भी समान यहां पे बिखरा हुआ है इसको इदर हटाओ और यह समान देखो य अभी हमने कुछ खाना नहीं खाया है हमने सोचा है जाके खाएंगे तो अगर जैसे आप मुक्तिनाथ आ रहे हो और आपको मालो जैसे स्टोरीज वगरा यह इंस्टाग्राम वगरा इंटरनेट से कनेक्ट रहना तो ऐसे छोटे गर पर मत रहना यह लोग पागल बनाते है आप आजाओ वाइफाइब नहीं चल रहा है थोड़े बात चलेगा कब भी नहीं चलता वाइफाइब नहीं पैक ही नहीं रखा है बस राउटर लगा हुआ है उप तो आप थोड़े आगे चले जाओ बहुत सारे होटेल से यह पर थोड़े पैसे जादा होंगे लेकिन बभाई टिनी विलेज और यहां से काग बेनी है 11 km और उसके बाद आएगा जॉमसम उसके गलफ्स गर गए ते चलो तो यार वापस से हम आगे जॉमसम और जॉमसम में हम यहां पर ड्रीम्स गेस्ट हाउस में थोड़ा सा खाना वाना खा रहे हैं जो थकाली खाना होता है वो खा रहे हैं और अब यहां से निकलते हैं यहां दूप बहुत जादा ही है बहुत तीखी दूप है इन फैक्ट तो वाइफाई भी नहीं मिला कोई ढंका यार स्टोरी अब यहां से निकलते हैं और घासा चलता है पेट्रोल भी लेना है अपने को पेट्रोल हमारा मेरा लोफ्य लेवल भी देखता हूं रास्ते में कई मिला तो ले लेता हूं हुआ है कि बहुत बहुत ही जादा तेज हावा चल रही है और शायद हमेशा ही चलता है इसलिए यहां पर बहुत सारे होटेल्स हैं जैसे एक होटल होटल विंड विंडी वैली मतलब समझ लो यहां पर हमेशा ही तेज चलता है इसलिए इसलिए नाम रखा गया तो यार दे आपने कोई दर से नहीं जाना है क्या अपने कोई दर अच्छा तो यार वाटर क्रोसिंग वापस से शुरू हो गई है तो अभी मैं आपको परफेक्ट एक्जाम्पल आफ रेंड शैडव एरिया के बारे मैं बताता हूं देखो यह जो एरिया है जैस पर अभी हम बाइक चला रहे हैं यह पूरा ही एकदम देख लो कितना धूप है और वुदर देखो दर पूरा बारिश के पूरे चांस लग रहे हैं मुस्तांग बेसिक लीग रेंड शैडव एरिया जैसे लदाख है स्प किती बीसं है मुस्तांग 2020 कि मेरे सामने देखोंगे और कि यह देखो आगे कितनी बारीश की पूरी संबावनाई कि अंगर 20 एंदी हिंदी कि यह विपाइब्रें दोगे बैठो कहाँ पर उपर कहाँ वेठोगे तो गया थो क्या ना में तुमारा हम निगा जीन वह निगा लोंगे अच्छाइब। अच्छा हम भी किरेंगे तुम भी किरेंगे हाँ यह इसकूल है? कहा पर? चलो चुट्टी हो गया इसकूल है? चुट्टी हो गया? चलो बाई आओ पर्क पड़ेगा यार को कुई फर्क नहीं है इनका उल्टा जो टायर होता है वो साफ हो जाता है तो यार यह जो वोटर क्रोसिंग है अभी तक के पुरे राइड के सबसे जादा बड़ी वोटर क्रोसिंग है वह कि वह और इस ने रोक दिया पानी चली गई भाई पुलोन इसने रोका नहीं होता तो मैं एक बार में निकाल लेता पर कोई बात नहीं हाँ तो यार जो बंदा मेरे साथा राता पता निसका बाइक में क्या दिक्कत होगी देखे जरा गर है तो अब देखते हूं पानी किती फ्लो में आरी है वड़ापन जो ओड़िया तो भाई की चेन उतर गई है तूटी नहीं है और यार पानी बहुत जादा है यू निड़ेनी एल्प लो है ओके दन जाएं जाएं जो बोट्स है जो मैंने पहने हैं राइडिंग परपस से बेकार है आप गलती से भी यह बूट्स ना ले आठ हजार उपे आपके पानी में जाएंगे तो अब बारी है पानी निकालने की यह देखना कि देखो बांड बाइगर महां बैठा हुआ है कल नहीं से राइड सुरवात कि दी कालो पानी से और हम कालो पानी पहुंच चुके अल्मोस्ट यहीं कुछ दर में वह भंडारी होटल आजाएगा जहां पे हम रुके वे थे और उसके बाद से रास्ता माशाल्ला तो लो या है और मेरे बाइक का जो टाइम वह गड़बड हो गया है तो अभी अपन जाएंगे गासा वहां से पेट्रोल लेंगे क्योंकि पेट्रोल हो रहा है खतम है कि पेट्रोल लेना पड़ेगा अपने को प्रहरी चेक पॉइंट अपने सवारी साधन की जांच ता मतलब जांच क कितनी दर के लिए बन किया है अब जाए अब जाना है अब करें में पोखरा जाना है जा रास्ता बंद तो यार यहां पे तो बहुत बड़ाई केल पीडी हो गया है हम सोच रहे हैं पोखरा पहुचने का और यह कह रहा है साड़े छे वजे रास्ता कुलेगा तीन घंटे हमें यहीं रहना है तो बैयार है रिक्वेस्ट करते हैं क्यार हम घर पहुंच जाएंगे अपने यार ऐसे तोड़ी 4-4 गंटे तोड़ी रुकता है कोई और रहे हैं पत्थर अटा देंगे हम अटा देंगे इस वर बाइसाब आप यहीं क्यों अजब घुची है यह हमेशा का सेन है और चार चार घंट कर देते हैं तो इसके अधुन लिया आगा दाई द शेक बंद रहे हैं अब यह इतने ही नहीं है ना इसे क्या करें चार गंट पुखरा जाना था आप कैसे आया हो जीप है बस है तो बस और बाइक में डिफरेंज है ना हम दिरे दिरे चलते है बढ़ा ही बुरा सीन हो चुका है भाई लोग मुस्तांग में तो बहुत गंदा फस चुके है हें एक यहां पर है एक वहां पर है बड़े बड़े पत्थर ही यार एसे बड़े बड़े पांढ od कि यहां पर कोई स्टॉप लेना होगा और इंतजार करना होगा शाम होने का और साथ साथ में क्या से क्या हो गया जालीम इसको कुछ करना पड़ेगा वन्हा नेपाल में भाइक रोक लेंगे तरण निर्मान कारे उंचे चू हुंदे चू भी हाना साड़ा छे से साड़ा ग्यारा और ढाई से साड़ा चे बैड लक ब्रो बैड लक काम ने सोचा था किया जम पोकरा पहुंचेंगे क्या पता आप कहां पहुंचेंगे अब हमी रास्ते में दो बंदे मिले आपका नाम क्या सवगत आपका इस दिवस तो यह दोनों भी हमारे साथ जाएंगे अभी हमारे सक्रों यह भी हम लोग साथ में फश चुके हैं तबी साथ चलेंगे बेनी तक तो यार फाइनली पोर आवर्स हम निकल गए हैं शायद हम निकल गए हैं शायद कि यहाँ पर तो साफ है मामला कि अब सबसे बड़ा चैलेंज यह है कि वह जो आप स्लश वाली राइड थी वह अपने को रात में करनी होगी कि चलो यहां भी फश गया ओ बैयार यहां भी काम चली रहा है आप लोग कहां से नेपाल में कहां से तो यार देखो मैंने जैसा अभी बोला नेपाली पीपलार वेरी हेल्फुल अभी मेरा यह तूड़ गया है तो भाई ने का अभी मैं कर देता हूं यह काम अब यहार कैसे करेंगे वह ठीक है वह बात की बात लेकिन भाई इतना एफट लगाया यही मेरे लिए बहुत बात एंडिया होता तो कोई नहीं लगाता दूसरा भी तोड़ देते हैं दूसरा भी तोड़ देते वाई बोलते नया लगेगा यह थो किनो अपर के दूसराण है वाई दूसरा इतनी है अच्छी को सब्सक्राइब कर दूसरा बात लाई फटनी यह थो एंट की जांट की अधर प्रिया जर्फ़ाइब की ताफ शूरा नेे कि पर वह प्रीपन वेरी वेरी ताफर्ड द्रसा में अटी बैस्तर अग्या क क्या बोलो अब मैं वेरी हिल्फुल थैंक्यू सो मच नेपाल ओके तो आज की इस वीडियो में यही तक रखा है क्योंकि आगे का जो कॉंटेंट था बहुत बड़ा हो जाता है से 30-40 मिनिट की वीडियो बनती तो मैंने इसको यहां पर काटा है मैंने आपको पूरा आगे का मैं आपको बताना नहीं चारा लेकिन बहुत ही टेंजरस सीन है तो यह आप जो वीडियो आएगी आपको कल वीडियो में मिलेगी आज के इस वीडियो में आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नेपाल से मुझे बहुत प्यार मिलाया थैंक्यू सो मच फॉर एंड अभी क्या है अभी इस वीडियो को रभ अप करते हैं खतम करते हैं आई होब अपको पसंद आई होगी और आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना अपने दोस्तों के साथ दिखाओ यार शेयर करो और नेपाल थैंक यू सो मच यार इतना सारा प्यार देने के लिए मिलते गास नए वीडियो में चैनल पर अगर नए हो तो प्ली सब्सक्राइब करके जाना घंटी दबातो ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके पास मिले आपको फोन में पैसे वैसे नहीं लग है